हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम krunal pandya के बारे में बात करेंगे और आज ही के दिन उनका जन्म हुआ था, तो उनको बर्थडे विशेज़ है मेरी तरफ से, जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। तो krunal pandya ने कल ऐसा क्या किया, क्यों वो कल भावुक हो गए, उनकी भावुकता का राज मैं आपको बताऊंगा और बताऊंगा कि वो कल के मैच से पहले क्या थे और कल कैसे उनकी जो परफॉर्मेंस है इतनी बेस्ट आई। इसके बहुत सारे रीजंस हैं। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, कल krunal pandya ने अपना ओडीआई में डेब्यू किया था, टी ट्वेंटी में डेब्यू कर चुके हैं वो, तो ओडीआई में डेब्यू किया था उन्होंने और टी ट्वेंटी में बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस थी उनकी और कल के दिन तो बहुत फिनोमिनल थे वो। कल उन्होंने सबसे तेज़ अर्धशतक ओडीआई डेब्यू में लगाया, 26 बॉलों में इक्यावन रन बनाए उन्होंने और अगली 31 गेंदों में अट्ठावन रन। तो आप मान सकते हो कितनी ज़बरदस्त इनिंग थी krunal pandya की। तो कल वो थोड़ा इमोशनल हो गए क्योंकि जैन में ही उनके पिताजी की डेथ हुई है, तो वो माइंड में रिमेंबर आ जाता है। आप कुछ बहुत बड़ा काम करो लाइफ में, बहुत बड़ी अचीवमेंट लो, तो आपके पिताजी ना हो तो माइंड में होता ही है और दिल से भी। और हार्दिक पांड्या उनसे ज़्यादा खुश लग रहे थे मुझे, क्योंकि भाइयों का तो होता ही है कि अगर आपका भाई परफॉर्मेंस करे और इतनी बेहतरीन परफॉर्मेंस करे तो भाई दिल तो आ ही जाता है। तो krunal pandya मुंबई इंडियंस की तरफ से पहले खेलते थे और अब भी खेलते हैं आईपीएल में, परंतु जो उनकी परफॉर्मेंस है बहुत ही लाजवाब। तो ये कोई नई चीज़ मत समझना। बड़ौदा की तरफ से उन्होंने रणजी खेली है और काफ़ी सारे लीग मैचेस खेलते हैं। तो अभी जब विजय हज़ारे ट्रॉफी चल रही तो उसमें लगातार दो सेंचुरी उन्होंने पाँच, मतलब जब आप लेट आओ और दो सेंचुरी लगातार लगा दो, बहुत बड़ी बात होती है। और krunal pandya को लेकर कल सब बहुत खुश हुए, उनकी वाइफ, उनकी फैमिली, उनका फ्रेंड सर्कल और इंडियन टीम भी, क्योंकि इतना बड़ा हीरा जो उन्हें मिला है। तो कल उनकी जो इनिंग थी बहुत ही लाजवाब थी और वो उनका पहला मैच था। आगे आने वाले मैचों में वो बहुत ही और बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए नज़र आ सकते हैं और वो जडेजा का कंपटीशन हो सकते हैं। कल उन्होंने अपना डेब्यू में पहला विकेट निकाल लिया, तो बहुत अच्छी चीज़ दिखी मुझे krunal pandya में कि वो उनके अंदर बहुत पेशेंस है और पहले फेज़ में उनकी बहुत पिटाई हुई बॉलिंग में, परंतु बाद में उन्होंने बहुत अच्छा कमबैक किया और इंग्लैंड को बैक फुट पे पूरा धकेल दिया। krunal pandya एक नाम है और आगे जाके आप इनको देखना कितना रिमेंबर रखा जाएगा इनको, क्योंकि बहुत ही इनकी जो परफॉर्मेंस आगे जाके निखरती जाएंगी। और आप सब तो जानते ही हो पांड्या ब्रदर्स हैं, हार्दिक पांड्या और krunal pandya दोनों इंडिया में आके धमाल मचा देंगे, जैसे पहले इरफान पठान और यूसुफ पठान किया करते थे। तो भाई आप बताइए कि आपकी कोई krunal pandya की इनिंग है या फिर उनका डोमेस्टिक मैच है मुंबई इंडियंस में उनकी परफॉर्मेंस है जो आपको लाइफ टाइम याद रहे, और krunal pandya की ऐसी अचीवमेंट जो आप लाइफ टाइम याद रखना चाहेंगे वो मेरे comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आपको krunal pandya अच्छे लगते हैं तो भी मेरे comment बॉक्स में बताइए। और मेरे चैनल पर पहली बार आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और आप एक क्रिकेट लवर्स हो तो comment बॉक्स में मुझे बताओ कि krunal pandya आपको कैसे लगते हैं। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट मैच में एक और अमेजिंग कंटेंट के साथ।